दोस्तों, आज मैं आपको माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ बताने वाला हूँ कि अब आप है जो सीधे माननीय सुप्रीम कोर्ट जाके वो डाइवोर्स ले सकते हैं, जिससे आपका डाइवोर्स लेना है जो बहुत ही आसान हो जाएगा। कम समय के अंदर है जो आपका डाइवोर्स हो जाएगा। बस आपको एक बार सुप्रीम कोर्ट जाना होगा और ये समझो कि आपका डाइवोर्स है जो हो गया है। पर ये किस तरीके से होगा, क्या बातें हैं जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट के अंदर कही है। बहुत ही ऐतिहासिक जजमेंट है, पाँच जजों ने मिलकर और ये जजमेंट है जो पास किया है, तो आपके फायदे का जजमेंट है। इससे है जो पूरा सिस्टम है जो डाइवोर्स का बदलाव है जो नजर आ रहा है। तो आपको क्या करना होगा, क्या बातें हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। पर आपको है जो वीडियो को अंत तक देखना होगा, तभी है जो पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। यह आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra और आज यहाँ पे मैं क्लियर करने वाला हूं कि देखो डाइवोर्स लेने के अंदर है जो हमेशा से दिक्कत आती रही है, पर अब है जो आप माननीय सुप्रीम कोर्ट सीधे जाके भी है जो डाइवोर्स ले सकते हैं। इसमें है जो आपको कोई ज़्यादा दिक्कत वगैरह नहीं आएगी। पर इसके लिए है जो आपके पास में क्या ग्राउंड होना चाहिए, तो आपकी मैरिज यानी कि आपकी जो शादी है वो इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज है जो हो जानी चाहिए। अगर ऐसा आपकी अगर शादी के अंदर हो चुका है, यानी कि आपकी शादी अगर पूरी तरह से खत्म हो चुकी है, अब उसके जुड़ने की है जो कोई भी संभावना नहीं है, आपने है जो हर संभव कोशिश की है अपने रिश्ते को बचाने की, अपनी शादी को बचाने की, पर आपकी शादी है यानी कि आपका रिश्ता है जो नहीं बचने वाला है, यानी कि पूरी तरह से है जो टूट चुका है, खत्म हो चुका है। बस यहाँ पे अंतिम रास्ता बचा है सिर्फ और सिर्फ डाइवोर्स लेके और अलग होने का। तो यहाँ पे इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज के अंदर है जो कौन-कौन से ग्राउंड है जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा देखे जा सकते हैं। इसमें यह देखा जा सकता है कि लास्ट टाइम है जो आप कब साथ में रहे हैं, कौन सी तारीख को है जो आप अलग हुए हैं, आपने साथ में रहने के लिए है जो कौन-कौन सी कोशिशें की है, एक दूसरे के ऊपर आपने है जो क्या-क्या आरोप लगाए हैं, क्या पति पत्नी एक दूसरे के ऊपर कोई केस वगैरह कर रखे हैं, अगर कर रखे हैं तो उन केसों का अभी तक क्या परिणाम आया है, कोई समाधान निकला है या फिर नहीं निकला है, ये भी है जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा देखा जाएगा। तमाम वो बातें हैं जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा देखी जाएगी कि इनकी लाइफ के अंदर कुछ बचा है या फिर नहीं बचा है, साथ में इनके रहने की कोई पॉसिबिलिटी है या फिर नहीं है। अगर नहीं है, पूरी तरह से अगर रिश्ता खत्म होता हुआ अगर सुप्रीम कोर्ट को दिखाई दे रहा है, तब भी है जो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से डाइवोर्स मिलेगा, अन्यथा है जो नहीं मिलेगा। तो जिनको भी यहाँ पे डाइवोर्स लेना है वो अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट जाना चाहते हैं तो उनको है जो ये सारी बातें कोर्ट के अंदर साबित करनी होगी, इस आधार से साबित करनी होगी कि उनकी मैरिज के अंदर, उनकी लाइफ के अंदर है जो साथ में रहने का कुछ भी नहीं बचा है, यानी कि वो साथ में किसी भी कंडीशन के अंदर है जो नहीं रह सकते हैं, रहने की है जो कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है। बस यहाँ पे अंतिम विकल्प उनके पास में बचा है डाइवोर्स लेने का, इस वजह से है जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने आए हैं। तो इन बातों को अगर सुप्रीम कोर्ट के सामने साबित करने लायक है तभी है जो उनको माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने डायरेक्ट जाना है डाइवोर्स के लिए, अन्यथा है जो नहीं जाना है।
तो आप माननीय सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट कौन से सेक्शन के अंदर जा सकते हैं डाइवोर्स लेने के लिए? तो आपको जाना होगा कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफ इंडिया के आर्टिकल 142 के अंदर और वहाँ पे जाके आपको साबित करना होगा कि आपकी मैरिज है जो इरिट्रीबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज हो चुकी है, यानी कि आपकी शादी के अंदर है जो अब कुछ भी नहीं बचा है, साथ में रहने की है जो बिल्कुल भी पॉसिबिलिटी नहीं है, तब जाके है जो आपका डाइवोर्स डायरेक्ट है जो सुप्रीम कोर्ट से ही हो जाएगा। तो ये बात तो आपके समझ में आ गई होगी। अब अगली बात है जो इस जजमेंट के अंदर ये भी कही गई है कि जैसे एच एम ए के सेक्शन थर्टीन बी के अंदर ये प्रावधान किया गया है कि जो कूलिंग पीरियड है जो वन मोशन से लेके सेकंड मोशन के बीच का होता है वो सिक्स मंथ का होता है, यानी कि म्यूचुअल डाइवोर्स लेने के अंदर आपको है जो फर्स्ट मोशन से लेके सेकंड मोशन के बीच में जो सिक्स मंथ का इंतजार करना पड़ता है वो है जो अब इस माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अनुसार है जो नहीं करना पड़ेगा। यानी कि कोई कोर्ट है जो आपको बाध्य नहीं कर सकती है अगर आपकी मैरिज बची नहीं है, यानी कि आपकी मैरिज अगर पूरी तरह से खत्म हो चुकी है तो आपको है जो इस आधार से बाध्य नहीं किया जाएगा कि आपको है जो छः महीने तक वेट करना ही पड़ेगा। यानी कि आपका है जो फर्स्ट मोशन अगर कंप्लीट हो चुका है तो आपका डाइवोर्स है जो सेकंड मोशन है जो जल्दी से जल्दी हो सकता है, यानी कि शॉर्ट के अंदर है जो म्यूचुअल डाइवोर्स की आपकी प्रक्रिया है जो हो जाएगी। अब अगली बात है जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कही है कि कई बार ये भी सवाल खड़े होते हैं, ये भी पूछा जाता है कि क्या डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर आर्टिकल 32 और 226 के अंदर रिट डाल के भी डायरेक्ट डाइवोर्स लिया जा सकता है। तो इसके ऊपर है जो सुप्रीम कोर्ट ने साफ मना किया है कि ऐसी कोई रिट वगैरह डाल के है जो डायरेक्ट डाइवोर्स नहीं लिया जा सकता है। अगर आपको डाइवोर्स लेना है तो फैमिली कोर्ट की जो भी प्रक्रिया है उसके अकॉर्डिंग है जो लिया जा सकता है, या फिर आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जाके और आर्टिकल 142 के अंदर भी है जो डाइवोर्स ले सकते हैं, जैसा कि मैं आपको वीडियो की स्टार्टिंग के अंदर बताया हूँ। तो ये जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर और भी कोई जानकारी नहीं समझ में आई है तो स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर शो हो रहे हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर इस जजमेंट का पूरा लिंक दिया गया है, इसको आप अच्छे से रीड करके और पूरी जानकारी है जो प्राप्त कर सकते हैं। जानकारी समझ में आ गई, वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर भी करिए जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।